नमस्कार मैं आधर स्पांडे स्वापन भारत निउस से मवजूद है आज हम भाराइट जिले से करीब सो किलो मीटर की दूरी से कारी कोट नियाय पंचायत के सुजवली ग्राम में सुजवली ग्राम का एक हिस्सा है सत्ता है तिलोकी गोड़ी जो की सुजवली से करीब 3-4 किलो मीटर की दूरी पे है और इस तिलोकी गोड़ी में जाने के लिए लगभग गाउवालों को एक किलो मीटर का जो सफर है वो त कि वहां से निकलना ग्राम वालों का दूभर हो जाता है जिससे आदमी तो कैसे भी निकल लेते हैं पैदल वाले तो निकल ही लेते हैं लेकिन बाइक वाले और फोरविलर और जैसे की आपात कालिन जो सेवाय देती हैं जैसे की एंबुलेंस तो वो नहीं निकल पाती हैं इसी जी बताएं क्या नाम है आपका नीरज कुमार जी बताइए मैं पारस पुर्वा तिरपन का निमासी हूं लभा सुजवली से तीन क्लिमेटर दूर पड़ता है काफी जब बरसाद होती है ते काफी चाहला और कीचड़ हो जाता है इस जो चाहला कीचड़ की रास्ता है इस पे था लेकिन इनके परधानी के बाद एक खड़नजा निकल वा लिए और द्यत्ता से हम लोगों से बोले कि इस पर नए खड़नजा लगवाएं गे दो तो one ले देंगे और этом परणजालक से तहीं लेकिन दामर वाली पक्यू नहीं बन सकती है। तो हम लोगों ने कहा ठीक है। हम लोगों ने परधान से बात की थी तो परधान ने कहा था कि हाँ हम करवा देंगे। यह बहुत धन्यवाद आएए बात करते हैं। आएए जी बताएए। जी मैं क्रांती मिस्रा समाजिक कार्करता सुजोली जहां कि हम सभी लोग खड़े हैं बेरिगात का मामला है ये रास्ता लगभग अनेकों ग्राम पंचायतों को जोड़ता है पिछले तीन दिनों से लगातार बारी सो जाने की वज़ा से ये पुरा रास्ता ठप हो गया है लोगों का निकलना दुरलब हो गया है छोटे-छोटे बच्चे माताइट एंबूलेंस सेवा जाती है वो भी वहां तक नहीं पहुच पाती जी बहुत-बहुत दन्यात और एक लगभग 500 मीटर रोड जो है यह वन विभाग के अधीन है लोगों का कहना है कि वन विभाग बनने नहीं दे रहा है इस चिले में माननिये वन मंत्री श्री उपेंद्र तिवारी जी ने डेफो भाराइच को तलब करकर के उनसे पूचा कि आखिर आप रोड क्यों नहीं बन लगवादे तो मुझे कोई आपती नहीं मुरा पुरा सहयोग होगा रोड बने इस अंदर में क्या आपने परधान जी से बात की जी मैंने परधान जी को अभी फोन किया उनको ओगत कराया कि हम समीरों के गठा हो रहे हैं आप यहां आईए बताईए कि क्या समस्या है आखि जो कि यह बैरी घाट है बैरी घाट के आप देख सकते हैं इदर चारों तरब पानी भरा हुआ है और इसके बाद में इधर देखिए एक साइड जंगल है अब इस जंगल में तो यह जानवरों से घिरा हुआ छेत्र है अब इस छेत्र में लोगों का जीना तो दूबर था ह उसके साथ सा रोड ना होने के कारण लोगों का आवा गवन भी ठप हो रहा है और इसके साथ देखिये आपको यहां ग्रामीडों में कितना रोस नजर आ रहा है सब गुस्से से एकदम है देखिये गुस्सा इनके उपर भरा हुआ है कि सासन पर सासन से अपनी बातों को कह रहे हैं कि इनकी जो समस्या है ये रोड की इसको पूरी की जाए आए इनसे एक बार वारता लाप करते हैं ठीक बताइए क्या चाहते हैं आप सासन से क्या चाहते हैं हमारी मांगे पूरी हो चाहे जो मजबूरी हो करने पर मजबूर हो जाएंगे बाद हो जाएंगे इनका कहना है कि एक महिने के अंदर अगर इनकी मांगे नहीं पूरी होती है तो यह आमरण अन्सन पर बैठेंगे बहुत भाइच धन्यवाद कि इस अधन तरो में अधन अर्वार करने अधने अननी बाद ताहें जाहां देखे लिए अधनी अधनितर्स लिए यहां अधनितर्स भूद्या अ अब जाए ज़िए आ रहा है अब जा रहे फोन के हैं जाए जाइसाना फूल वाव बना वाविजा दूसरी तरह कुछ